Welcome to GK FACTS current में जानेंगे वीडियो के अंदर। देखिए अभी जो है हरियाणा में open loop ticketing system launch किया गया है। तो ओपन लूप टिकटिंग सिस्टम आखिर में क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे, किसके द्वारा इसे शुरू करा गया है उसको जानेंगे, साथ में हरियाणा के लिए कितना इंपॉर्टेंट है उसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। कुल मिलाकर टॉपिक आपको पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एक से दो नंबर का क्वेश्चन जो है आपसे यहाँ से एग्जाम से पूछा जा सकता है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा। पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम के लिंक के अंदर जब आप क्लिक करेंगे तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा और वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। क्लियर है? तो पीडीएफ आप ऐसे प्राप्त कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को, जानते हैं इस टॉपिक के बारे में एक एक करके। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करिएगा। देखिए ओपन लूप टिकटिंग सिस्टम क्या है, इससे पहले आप ये जानिए कि इसको किसने शुरू करा है। तो अभी आपको पता होगा कि जो द्रौपदी मुर्मू है, जो कि हमारे देश की राष्ट्रपति हैं, उन्होंने कुरुक्षेत्र में गीता महोत्सव हुआ था। उस गीता महोत्सव 2022 के अवसर पर हरियाणा राज्य परिवहन में कहा बताया गया है कि निगम के लिए ओपन लूप टिकटिंग सिस्टम शुरू करा है। अब ये जो शुरू करा है ये रोडवेज बसों के लिए, यानी कि हरियाणा रोडवेज बसों के लिए ओपन लूप टिकटिंग सिस्टम शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया है। यानी कि हरियाणा एकमात्र ऐसा राज्य है जो पहला राज्य बन गया है, ठीक है, इस टिकटिंग सिस्टम को शुरू करने वाला। ये आपको याद रखना है। क्लियर है? अब इसके बारे में तो ये याद रखिएगा कि द्रौपदी मुर्मू के द्वारा इसे शुरू करा गया, ठीक है, और ये हरियाणा का पहला है ऐसा। ओपन लूप टिकटिंग प्रणाली का उद्देश्य है यात्रियों को रोडवेज बसों के लिए भौतिक टिकट खरीदने से दूर करने में मदद करना है। किससे? भौतिक टिकट खरीदने से, मतलब आप ये कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक चीजों का आदान प्रदान, ठीक है, मतलब डिजिटली आगे बढ़ना है। अब पूरे सिस्टम में जो है एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक द्वारा जारी नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड यानी कि एनसीएमसी इलेक्ट्रॉनिक टिकट जारी करने वाली मशीन, एक जीपीएस सिस्टम और टिकटिंग की अग्रिम बुकिंग के लिए ऑनलाइन आरक्षण प्रणाली शुरू है, शामिल है। मतलब अगर आप दिल्ली में रहते हो ना, तो दिल्ली में आपने देखा होगा कि बसों के अंदर जो बसें होती है यहाँ पर, उनके अंदर आपको एक बारकोड मिलता है, एक स्कैनर करके, स्कैनिंग करके लिए एक पेज लगा हुआ होता है वहां पर, है ना, जिससे आप ऑनलाइन टिकट ले सकते हैं। मतलब आपको टिकट वाले के पास नहीं जाना है, आप ऑनलाइन वहां से स्कैन करके अपनी सीट पे बैठे बैठे वहां से टिकट प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर है? तो वही चीज यहाँ भी शुरू हो रही है। पूरे सिस्टम में जो है एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है वो सहायता करेगा। उसने अपनी नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड यानी कि इलेक्ट्रॉनिक टिकट जारी करने वाली मशीन जिसे कहा जाता है, उसका उसको जो है एक जीपीएस सिस्टम और टिकटों की अग्रिम बुकिंग के लिए ऑनलाइन आरक्षण प्रणाली शामिल है। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है नगद क्यूआर कोड यूपीआई के माध्यम से ईटीआईएमएस यानी इलेक्ट्रॉनिक टिकट जारी करने वाली मशीन जो होती है उस टिकट भुगतान लेन देन क्षमता प्रदान करेगा। ठीक है, यानी कि जो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक है ये नगद करके क्यूआर कोड या फिर यूपीआई के माध्यम से जो है टिकट लेने देने में मदद करेगा। ओपन लूप टिकट प्रणाली शुरू में छह जिले यानी कि फरीदाबाद, चंडीगढ़, करनाल, सोनीपत, भिवानी और सिरसा शुरू होने वाली बस मार्गों के लिए शुरू की जाएगी। अभी ये जो है केवल छह जिलों के अंदर हो रहा है। क्लियर हो गया? क्लियर है? तो अभी केवल जो है ये छह जिलों के अंदर है, जैसे फरीदाबाद हो गया, चंडीगढ़, करनाल, सोनीपत, भिवानी, सिरसा, इनमें अभी शुरू करा जाएगा। धीरे धीरे आगे इसको बढ़ाकर जो है पूरे हरियाणा में शुरू कर दिया जाएगा, क्योंकि अभी इसका ट्रायल एक तरीके से आप मान सकते हैं कि इसका ट्रायल है जो कि अभी हो रहा है। क्लियर है? आगे समझे, आगे देखिए, पहले चरण में बताया गया कि 10 लाख से अधिक नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड जारी किए जाएंगे, जिससे यात्री दो अलग अलग टिकट खरीद खरीदे बिना दो से अधिक परिवहन प्रणालियों का उपयोग कर सकेंगे। परिवहन के विभिन्न साधनों में यात्रियों को आसान बनाने के लिए जो है मार्च 2019 में केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा एनसीएमसी की कल्पना एक इंटरऑपरेबल कार्ड के रूप में की गई थी। ठीक है ना, मतलब ये है कि पहले चरण के अंदर जो है 10 लाख से अधिक नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड जारी किए जाएंगे, जो कि यात्री क्या कर सकते हैं, वो दो अलग अलग टिकटें खरीदे बिना ही दो से अधिक परिवहन प्रणालियों का उपयोग कर सकेंगे। मतलब दो ने अलग अलग टिकट नहीं खरीदनी, एक ही टिकट में उनका दोनों में काम हो जाएगा। क्लियर है? ओपन लूप टिकट सिस्टमिंग का क्या महत्व होगा? तो इसका जो ticketing का जो महत्व है वो बस शुल्क पर, जो पारदर्शिता सुनिश्चित होगी और राजस्व हानि पर आकुंशा लगेगी, क्योंकि देखिए ये एक ऑनलाइन माध्यम हो गया सीधे, यानी कि जो पैसा होगा वो सीधे बैंक के पास जाएगा। ठीक है, बैंक उसको फिर जो है बस प्रणाली जो होती है उनको दे देगी, मतलब है ना। तो इससे क्या होगा कि जो घोटाला एक तरीके से देखा जा रहा है, हानि जो होती है उस पर आकुंशा लग जाएगी, है ना, क्योंकि ओपन लूप टिकट प्रणाली में बस शुल्क में पारदर्शिता आ जाएगी, क्योंकि स्पष्टीकरण पूरी तरीके से हो जाएगा, सब कुछ सुनिश्चित होगा और राजस्व हानि पर आकुंशा लगेगी। ठीक है, जो राजस्व हानि हो रही है उस पर आकुंशा लगेगी, क्योंकि घोटाला तो होता ही है। अब यही यात्रियों को यात्री अनुभव में सुधार करेगा और नगद लेन देन की आवश्यकता को कम करेगा, जाहिर सी बात है। मोबाइल एप्लीकेशन और ऑनलाइन आरक्षण प्रणाली के माध्यम से टिकट बुक करने की सुविधा प्रदान करेगा। प्रणाली लोगों को बस लोगों को बस पास के रूप में प्रीपेड ट्रांजिट कार्ड जैसी सुविधाओं का लाभ उठाने में सक्षम बनाएगी। यानी कि सारी चीजें, अगर आपको कार्ड बनाना है, आपको टिकट लेनी है, तो वो सब ऑनलाइन होगा, आपको जो है टिकट वाले के पास जाना ही नहीं है, और जो राजस्व होगा उसको भी हानि नहीं होगी। तो कुल मिला के ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है हर पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, चाहे वो पैसों के मामले में बात करें या लोगों की सुरक्षा के मामले, तो हर तरीके से ये इंपॉर्टेंट जो है बन जाता है। क्लियर है? तो I hope आप इसे अच्छे से जाने होंगे कि जो open loop ticket system system है ये आखिर में हरियाणा के अंदर कैसे कार्य करेगा। ठीक है, तो ये पूरा टॉपिक था गाइस। I hope आप इस टॉपिक को अच्छे से जाने होंगे। ठीक है, आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और क्या है क्या नहीं है मैंने बता दिया। अगर इसके बाद भी आपको लगता है कि कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बता सकते हैं, वहां आपको आंसर मिल जाएगा। क्लियर है? साथ में आपको वीडियो को जो है लाइक कर देना, अगर लाइक ना करा हो शेयर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा, और जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर अभी तक आपने ये तीन कार्य नहीं करे हैं तो। इन तीन कार्यों को सबसे पहले आप कर लीजिए, आपके लिए और हमारे लिए दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। साथ में अगर सुबह की वोकेबलरी नहीं देखी हो तो उसे जरूर देख लीजिएगा, ठीक है, वो आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है हमेशा। क्लियर? तो चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys. और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में आप इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। दोनों का लिंक, तीनों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है हमेशा हर वीडियो के अंदर, ठीक है। और साथ में अगर फ्राइडे वाली वीडियो नहीं देखी हो आज तक अभी तक, तो आज जो है मंगलवार है आपका, और फ्राइडे वाली वीडियो नहीं देखी हो तो प्लीज जरूर देख लीजिएगा, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है फ्राइडे वाली वीडियो। क्लियर? मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys, have a nice day, thanks for watching.